किसानों को गेहूँ चना समर्थन मूल्य में बेचने के लिए पंजीयन में आ रही परेशानी को लेकर विधायक कैलाश कुंडल ने शिवराज सरकार एवं जिला प्रशासन से मांग की। कन्नौज खातेगांव सहकारी समिति के कर्मचारी हड़ताल कर रहे हैं व उनके द्वारा पंजीयन नहीं किया जा रहा है। सहकारिता समिति के द्वारा चलाए जा रहे आंदोलन पर कर्मचारियों से चर्चा कर तत्काल सहकारी समिति द्वारा उठाए गए मुद्दे का तत्काल निवारण करे, क्योंकि प्रति किसान को अन्य घोषित स्थानों पर पंजीयन कराने में 250 से 300 रुपए खर्च करना पड़ रहा है। जिला प्रशासन इस बात से अवगत नहीं है कि जिले में एक लाख से अधिक कृषक है। अनुमानित चार से पाँच करोड़ रुपए किसानों पर अतिरिक्त भार है, जो आज परेशानी का कारण बना है। जबकि सहकारी समितियों में रजिस्ट्रेशन होने पर किसानों को कोई अतिरिक्त खर्च नहीं करना पड़ता था। किसानों को आधार कार्ड में संशोधन व पंजीयन हेतु फोटोकॉपी में सैकड़ों रुपया खर्च करना पड़ रहा है। अतः जिला प्रशासन वरिष्ठ अधिकारियों से चर्चा कर समस्या का समाधान करे। पूर्व विधायक कैलाश कुंडल ने बताया कि कई स्थानों पर गेहूँ चना कटाई का कार्य प्रारंभ हो गया है। अगर सरकार समस्या का निवारण नहीं करती है तो आंदोलन का रुख अपनाना पड़ेगा।
आज आपके माध्यम से मध्य प्रदेश सरकार को, जिला प्रशासन को यह सूचित करना चाहता हूँ कि इस बात का हल्ला मचाया जा रहा है कि प्रदेश की सरकार, देश की सरकार किसान हितैषी सरकार है, किसानों का भला चाहने वाली सरकार है। लेकिन मैं ऐसा महसूस कर रहा हूँ कि गेहूँ की फसल आ चुकी, चने की फसल आ चुकी है और अभी तक किसानों का पंजीयन नहीं हुआ है। और किसान का पंजीयन इसलिए नहीं हो पा रहा है कि सहकारी समितियों के सारे कर्मचारी प्रदेश में हड़ताल पर हैं। अगर कर्मचारी हड़ताल पर हैं तो इसकी जिम्मेदारी किसान की नहीं, सरकार की है। सरकार उनको बुलाए, बिठाए, उनसे बात करके उनकी समस्या का निदान करे और अगर नहीं समस्या हल होती है तो किसानों का पंजीयन हो सके, इसके बारे में गंभीरतापूर्वक जिला प्रशासन और सरकार को निर्णय करना चाहिए।
INBCN news के लिए देवास से चंचल भारती के साथ अरुण उइके की रिपोर्ट।